अस्सलामुअलैकुम friends, welcome back to Sharel's kitchen. आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Suji की एक नई recipe जिसको बच्चे बहुत पसंद करते हैं। हम आज आपके साथ बनाएँगे Suji का pan cake, pizza pan cake, जो कि बहुत ही आसान तरीके से हम बताएँगे। तो चलिए हम अपनी recipe स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने एक कप Suji ले ली है, ये महीन Suji है। इसमें हम आधा कप दही डाल देंगे, एक टीस्पून नमक डालेंगे और एक टीस्पून बेकिंग पाउडर। अब हम इसमें एक टीस्पून पिसी हुई चीनी डाल देंगे और एक टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अब हमें गुनगुना पानी ले लेना है और उसको थोड़ा-थोड़ा डालते हुए इसका गाढ़ा घोल बनाएँगे। थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और इसको मिक्स करते जाएँगे। एकदम से नहीं डालेंगे, नहीं तो हमारा घोल पतला हो सकता है। देखिए इस तरह से हम मिक्स करते हुए एक गाढ़ा घोल बना लेंगे। अब देखिए हमारा घोल अच्छे से मिक्स हो चुका है, इतना हमें गाढ़ा चाहिए। अभी हम इसको पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे क्योंकि Suji फूलेगी। अब हम इसमें बैटर बना लेंगे स्टफिंग के लिए। एक गाजर ग्रेट कर ली हमने, एक टमाटर चॉप कर लिया है, ये ले लिया है। एक शिमला मिर्च ले लेंगे चॉप की हुई और एक कप हमने कैबेज ले लिया है। अब हम चार टेबलस्पून मेयोनी इसमें डाल देंगे और छः टेबलस्पून हमने चीज़ ले ली है। ये प्रोसेस चीज़ है, अगर आप मोज़रेला चीज़ डालना चाहते हैं तो वो डालें। अब हम इसमें एक प्याज भी डाल देंगे, अगर आपको पसंद हो चॉप करके। इसको अलग रख देंगे और बाकी इंग्रेडिएंट बाद में डालेंगे। हमारी Suji रेस्ट ले चुकी है, देखिए अच्छे से फूल गई है। तो ये फूलने के बाद थोड़ी सी सूख गई है, तो थोड़ा पानी डालकर हम इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर लेंगे। देखिए इस तरह से हम पानी डाल देंगे और घोल देंगे। दो से तीन टेबलस्पून हमने पानी इसमें और डाल दिया है।
और अच्छे से घोल लेंगे। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए। अब हम अपने स्टफिंग में थोड़ा सामान और मिलाते हैं। एक टीस्पून हम चिली फ्लेक्स डाल देंगे। लास्ट में हम डालेंगे क्योंकि सब्जियां पानी छोड़ देती हैं। आधी टीस्पून काली मिर्च कुटी हुई डाल देंगे। एक टीस्पून ऑरिगेनो और आधा टीस्पून नमक डाल के इसको मिक्स कर लेंगे। मेरी वीडियो मिस हो गई थी तो इसलिए ये शूट नहीं हो पाया। आप अच्छे से इसको मिक्स कर लें। अब हमने तवे को चूल्हे पे चढ़ा दिया है और इसको गरम कर लिया है और दो टेबलस्पून हमने इसमें ऑयल डाल दिया। आप फ्लेम को लो कर लेंगे और बैटर डालेंगे। तवे को हमने पहले से प्रीहीट करके फ्लेम लो कर दी है। इस तरह से हम गोल गोल स्पून से बैटर डाल देंगे। तीन पैनकेक एक बार में हम बना रहे हैं। अब हम स्टफिंग इस पे डालेंगे। इस तरह से हमने सारे पैनकेक में स्टफिंग डाल देंगे। अब ऊपर से फिर से हम एक एक टेबलस्पून बैटर इसमें Suji का डाल देंगे। अच्छे से इसको ढक देंगे। ध्यान रखिए कि हमारी फ्लेम इस टाइम लो ही होना चाहिए। लो ही फ्लेम पर हम इसको पकाना है ताकि ये अंदर तक पके। अब देखिए अच्छे से इसको हमने कवर कर दिया। अब इसको ढक देंगे और दो मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। दो मिनट के बाद हम इसको खोलते हैं और चेक करते हैं। देखिए नीचे से अच्छे से हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसको हम पलट लेते हैं। बहुत सेफ्टी से इसको हम इस तरह से पलट देंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है गोल्डन। हमें यही कलर का पैनकेक चाहिए। सारे पलटने के बाद हम इस पे थोड़ा ऑयल डालेंगे क्योंकि तवा हमारा एकदम सूख चुका है। थोड़ा थोड़ा ऑयल हम किनारों से इस पर डाल देंगे ताकि पीछे से भी अच्छा कलर गोल्डन आ जाए। बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डालेंगे, थोड़ा ही थोड़ा डालेंगे और इसको ढक देंगे। और दो मिनट के लिए फिर से हमने इसको पका लिया धीमी आंच पर। अब हमने खोला है दो मिनट के बाद और हमारे पैनकेक बनकर तैयार हैं। बहुत ही झटपट से बनने वाली ये recipe है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आने वाली ये recipe है। आप अपनी मन चाही चटनी के साथ इसको सर्व करें। अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि इसी तरह आपको मेरी recipe की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। दुआओं में याद रखें। फिर मिलूंगी मैं एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।